आप सभी को नमस्कार। मिशन दिव्यास्त्र सक्सेस रहा, सफल रहा। मिशन दिव्यास्त्र क्या है? मिशन दिव्यास्त्र अग्नि 5 मिसाइल को सक्सेसफुली टेस्ट किया गया है। इसमें एक नए Technology के साथ टेस्ट किया गया है और इस टेस्ट करने का नाम दिया गया है मिशन दिव्यास्त्र। तो मिशन दिव्यास्त्र सफल रहा, ऐसा खुद हमारे प्राइम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदी जी ने अनाउंस किया है। MIRV एक बहुत कम कंट्री के पास है यह Technology. इस मिसाइल में multiple independently targetable re entry vehicle technology है। तो agni 5 missile इस Technology के साथ सक्सेसफुली टेस्ट हुआ है और इस टेस्ट का नाम है मिशन दिव्यास्त्र। याद रखिएगा, कंफ्यूज मत होइएगा। जैसे हमारा एंटी सैटेलाइट वीपन टेस्ट किया गया, उसका नाम रखा गया था मिशन शक्ति। उसी तरह agni 5 में इस Technology के साथ, MIRV technology के साथ टेस्ट किया गया है। इस टेस्ट का नाम है मिशन दिव्यास्त्र। क्लियर? अब हम इस वीडियो के माध्यम से देखेंगे, सबसे पहले तो देखेंगे कि यह मिसाइल क्या होता है। दूसरी बात देखेंगे कि मिसाइल कितने तरह का होता है। जैसे यह बैलिस्टिक मिसाइल है, या सरफेस टू सरफेस मिसाइल है, या आपको सोनिक में बात करेंगे तो यह हाइपरसोनिक मिसाइल है। तो मिसाइल एक्चुअली होता क्या है और कितने तरह के होते हैं। दूसरी बात की अगर agni 5 है, मींस अग्नि 1 2 3 4 भी होगा, तो जो अग्नि फैमिली का मिसाइल है सबसे पहले कब आया, क्या ये MIRV technology और मिसाइल में है, यह MIRV technology देश के देश में तो है ही, अभी हमने टेस्ट किया, मैंने पूरे विश्व में कितने देशों में है, ये सारी चीज इस वीडियो के माध्यम से हम जानने का प्रयास करेंगे। चलिए शुरू करते हैं न्यूज। लेकिन उससे पहले अगर आप नए हैं और इस वीडियो को देख रहे हैं तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। देखिए, 11 मार्च 2024 को जब agni 5 का सक्सेसफुली टेस्ट किया गया MIRV technology के साथ, यानी multiple independently targetable re entry vehicle. अभी समझ में आ जाएगी कि इस नाम का क्या मतलब है Technology के साथ। और इस सक्सेस को, इस टेस्ट का नाम दिया गया है मिशन दिव्यास्त्र। प्राइम मिनिस्टर साहब खुद नाम दिए थे और उन्होंने ही अनाउंस किया है और डीआरडीओ को बधाई दिया है कि हाँ यह मिशन सक्सेसफुल रहा। इस मिशन में सबसे ज्यादा योगदान इस महिला का, जिनका नाम है सीना रानी, डीआरडीओ में है। इन्होंने शुरू से ही इस मिशन में और खास करके MIRV technology को डेवलप करने में इनका बहुत बड़ा योगदान है। क्लियर? अब हम देखेंगे सबसे पहले कि मिसाइल क्या होता है। मिसाइल हमेशा याद रखिएगा, कहीं भी नाम होगा तो वह डिस्ट्रक्टिव पर्पस के लिए होता है, यानी विध्वंसकारी। उसमें क्या होता है, एक टारगेट होते हैं, उस टारगेट को विध्वंस करने के लिए मिसाइल यूज किया जाता है। मिसाइल रॉकेट में होते हैं, थोड़ा सा अंतर होता है लॉन्च व्हीकल जो हमारा सैटेलाइट जाते हैं और इसमें ज्यादा अंतर नहीं होता। अब आप देखिए यहाँ पे इस तरह का मिसाइल होता है। मिसाइल मीन्स क्या होता है, एक ऐसा बोला जाता है कि अनमैन्ड इंटेलिजेंट मशीन या एक बिना आदमी का बड़ा समझदार मशीन होता है। यह स्ट्रक्चर इसी तरह होते हैं। और यहाँ पे जो होता है ना, वार हेड लगे रहते हैं। वार हेड मतलब जनरली मिसाइल क्या होता है, वाह वार में ही यूज होता है। जैसे आपने देखे इजराइल और हमास में कितने मिसाइल यूज होते हैं। तो वार हेड भी दो तरह के होते हैं, एक तो होते हैं कन्वेंशनल और एक होते हैं न्यूक्लियर, जो परंपरागत है, और एक न्यूक्लियर। न्यूक्लियर बम समझ रहे हैं ना, तो ये बहुत विध्वंसकारी होता है और कन्वेंशनल होते हैं। तो यहाँ पे यह वार हेड होते हैं जो, और यहाँ पे कंट्रोल एंड गाइडेंस सिस्टम भी होता है। फ्यूल होते हैं इसमें, जिसको प्रोपल्सन सिस्टम बोलते हैं, आपको पता होगा प्रोपल्सन सिस्टम फ्यूल और प्लस ऑक्सीडाइजर मिला देते हैं, ऑक्सीडाइजर तो उसको प्रोपल्सन प्रोपेलेंट बोलते हैं। ये प्रोपेलेंट चूंकि यह एटमॉस्फेयर से ऊपर जाता है और फिर आता है ना, या फिन लगे होते हैं जो गाइडेंस करते हैं, इसको डायरेक्शन देते हैं, या विंग्स लगे रहते हैं, ये भी यही काम करते हैं, गाइडेंस देते हैं, डायरेक्शन देते हैं। क्लियर। तो यह मोटा मोटी ऐसे मिसाइल होते हैं। अब जो मिसाइल होते हैं वह कई तरह के होते हैं। जैसे नेचर के बेसिस पे मिसाइल दो तरह के होते हैं, एक तो बैलिस्टिक मिसाइल होते हैं, एक क्रूज मिसाइल होते हैं। जैसे अभी जो न्यूज है, अभी जो हम वीडियो बना रहे हैं, अभी आप लोग जो सुन रहे हैं, या अग्नि 5 जो है या बैलिस्टिक मिसाइल। अब दोनों में क्या अंतर होता है ध्यान से समझिए। बैलिस्टिक मिसाइल जो होता है वह सबसे पहले स्पेस में जाता है, देखिए ऐसे स्पेस में गया, यहां तक इसका प्रोपल्सन सिस्टम यानी फ्यूल यूज होता है, यहां तक ट्रेजेक्ट्री को गाइड किया जाता है। उसके बाद में यहां से यह टारगेट पर with the influence of gravitational force इसको डिस्ट्रॉय करता है। यहां से यह ग्रेविटेशनल फोर्स के माध्यम से काम करना शुरू करता है, यहां से आपका फ्यूल नहीं लगता है। इसके लिए इसको री एंट्री व्हीकल भी बोलते हैं, यानी यहां से तो आपने यहां भेजा इसको और इसके बाद में ग्रेविटेशनल फोर्स के तरह गुरुत्वाकर्षण बल के कारण जो पृथ्वी के है उसके का, उससे यह यहां तक आकर इस टारगेट को ध्वंस किया। यह हो गया बैलिस्टिक मिसाइल। ठीक, हमेशा याद रखिएगा हमारे पास जो अग्नि सीरीज का सारे मिसाइल है, बैलिस्टिक मिसाइल है, ब्रह्मोस बैलिस्टिक मिसाइल है। क्रूज मिसाइल होता है कि टारगेट देखिए सेम है, यही है टारगेट। यह क्या कर, क्या करता है कि एटमॉस्फेयर में ही ट्रैवल करता है, ऐसे ट्रैवल करते करते जाएगा और यहां इसको टारगेट को ध्वंस कर देगा, विध्वंस कर देगा। अब यहां पे अगर यहां तक मिसाइल पहुंच चुका बैलिस्टिक मिसाइल, तब इसको आप कंट्रोल नहीं कर सकते हैं, लेकिन इसको पूरे ट्रेजेक्ट्री आप कंट्रोल कर सकते हैं। मान लीजिए यहां तक पहुंचा तो हो सकता है आप ऐसे घुमा दें इसको, ऐसा किया जा सकता है। जैसे हमारे पास इंडिजीनियसली निर्भया है, निर्भया जो हम खुद बनाए हैं, निर्भया या हमारे पास क्रूज मिसाइल है, या नेचर के ऊपर है। तो, तो अग्नि 5 क्या है? बैलिस्टिक मिसाइल है। तो कहीं भी लिखा पड़ मिले बैलिस्टिक मिसाइल तो समझ गए क्या होता है संक्षेप में। अब देखिए लॉन्च मोड के त, के बेसिस पे 8 तरह के मिसाइल होते हैं। जैसे अगर सरफेस पे लॉन्च मोड हो, लॉन्च किया सरफेस पे मिसाइल है और टारगेट भी सरफेस पे है तो सरफेस टू सरफेस मिसाइल, या इसको ग्राउंड टू ग्राउंड मिसाइल बोलते हैं। यदि सरफेस पे मिसाइल है, टारगेट एयर में है तो surface to air missile. Surface to sea पे टारगेट है, एयर पे टारगेट है, एयर पे खुद है और एयर पे टारगेट है, लॉन्च एयर से कर रहे हैं, टारगेट एयर पे, एयर टू एयर मिसाइल। इसी तरह air to surface missile, sea to sea missile है ना, इसको एंटी शिप मिसाइल भी बोलते हैं, इसको एयर टू ग्राउंड मिसाइल भी बोलते हैं, सी टू सरफेस मिसाइल या coast missile, anti tank missile यानी टैंक के विरुद्ध। इतने तरह का लॉन्च मोड पे मिसाइल होता है। जैसे यह अग्नि सीरीज का मिसाइल है तो यह क्या है? सरफेस टू सरफेस मिसाइल है। क्लियर। इसके अलावा डिस्टेंस पे भी कई तरह के मिसाइल होते हैं, जैसे short range missile, medium range missile, intermediate range missile. ये तीनों जो है 700 से शुरू होके 4000 किलोमीटर तक होता है, अभी क्लियर हो जाएगा। या इंटरकॉन्टिनेंटल मिसाइल है, इसको लॉन्ग रेंज मिसाइल भी बोलते हैं। जैसे हमारा अग्नि 5 जो है लॉन्ग रेंज मिसाइल है। ये स्पीड के बेसिस पे भी मिसाइल तीन तरह के होते हैं। मिसाइल का जनरली स्पीड एयर के जो साउंड का स्पीड है उस पे लगाया जाता है, नहीं साउंड का स्पीड क्या होता है? 332 मीटर पर सेकंड होता है। अगर इससे कम है एक माइक, इसको माइक भी बोला जाता है, तो सबसोनिक है। 1 से 5 माइक तक है तो सुपरसोनिक है, इससे ज्यादा है तो हाइपरसोनिक है। जैसे अग्नि 5 क्या है? हाइपरसोनिक मिसाइल। अब क्या Agni 5 ballistic, surface to surface, intercontinental या लॉन्ग रेंज और हाइपरसोनिक मिसाइल है। क्लियर, समझ गए? अब आते हैं अग्नि 5 पे। अब अग्नि 5 मिसाइल जो है लॉन्ग रेंज मिसाइल, अभी देखें इंटरकॉन्टिनेंटल भी होता है, और जितने भी डिफेंस रिलेटेड चीजें होते हैं नॉर्मली उसे डीआरडीओ ही तैयार करते हैं, है ना, तो डीआरडीओ ही इसको डेवलप किए हैं। यह अग्नि मिसाइल का फैमिली है हमारे पास जो 1990 से हमारे देश में है और हमारे आर्सेनल में इसका स्थान है। यह सबसे पहले 1983 में integrated missile development programme doctor APJ Abdul Kalam के, के, के अंतर्गत इसको शुरू किया गया था। उस समय सबसे पहले अग्नि फैमिली का मिसाइल बनाया गया था और 1990 से टेस्ट करने के बाद हमारे आर्सेनल में है, हमारे फोर्स के पास है। लेकिन यह जो मिसाइल है अग्नि 5 मिसाइल, इसमें क्यों यह, ये MIRV technology जो है यह इसमें नया दिया गया है, multiple independently targetable re entry technology. इससे चाइना का पूरा उत्तरी हिस्सा इसके टारगेट में रहेगा। इसकी शुरुआत 5 डिकेड पहले ही हो गया था कि हाँ भैया यह Technology बनाना है, अभी बहुत कम कंट्री के पास यह Technology है। क्लियर। अब हम देखते हैं कि अदर अग्नि मिसाइल देख लीजिए, surface to surface ballistic missile है, अब कंफ्यूज नहीं होंगे, बैलिस्टिक भी समझते हैं, सरफेस टू सरफेस। अग्नि 1 700 से 1250 रेंज है, अग्नि 2 2000 से 2500, अग्नि थ्री 3000 से 3500, अग्नि फोर 3000 से 4000। और इसके अलावे भी हमारे पास एक अग्नि प्राइम है। अब देखिए यह क्यों इंपॉर्टेंट है। अग्नि प्राइम जो लेटेस्ट मिसाइल है और इसका रेंज है 1000 से 2000 किलोमीटर तक। यह कैनिस्टर मिसाइल है, सॉलिड प्रोपेलेंट है, प्रोपेलेंट भी होते हैं, सॉलिड लिक्विड है ना, प्रोपेलेंट सॉलिड। और इस कैनिस्टर मतलब क्या होगा कि कैनिस्टर में भर के इसको ट्रक से भी कहीं ले जाया जा सकता है, तुरंत इसको लॉन्च किया जा सकता है, यानी इजीली डिप्लॉयड किया जा सकता है। अग्नि प्राइम याद रखिएगा। अग्नि वन टू थ्री फोर फाइव का भी न्यूज चल रहा, अभी अग्नि प्राइम और अग्नि सिक्स भी हमारे पास आ चुका है, उसका भी कंसेप्ट हमारे पास आ चुका है। क्लियर। अब हम आते हैं कि अग्नि फाइव जो है, सबसे पहले देखिए इंडिया अनाउंस किया 2007 में अग्नि फाइव, और जिस Technology का भी हम बात कर रहे हैं MIRV technology का, उस Technology का सबसे पहले समझिए कि आर्किटेक्ट हैं अविनाश चंदर। इन्होंने बाद में डीआरडीओ को हेड भी किए थे, डीआरडीओ को इन्होंने आर्किटेक्ट बोला जाता है अग्नि प्रोग्राम का, बेसिकली इस MIRV technology का। उन्होंने ही सबसे पहले सोचा था कि जो नेक्स्ट वेरिएंट आएगा उसमें यह Technology होगा, यानी मल्टीपल वार हेड ये ले जा सकता है, एक वार हेड नहीं मल्टीपल वार हेड। अभी क्लियर हो जाएगा, यानी कम से कम चार से बारह वार हेड। अभी जो टेस्ट हुआ है मिशन दिव्यास्त्र, इसमें तीन बताया जा रहा है वारहेड को ले जा सकता है। क्लियर। अब आप आते हैं मेन MIRV technology क्या होता है। देखिए अभी आपने देखा है कि बैलिस्टिक मिसाइल क्या करता है। बैलिस्टिक मिसाइल मान लीजिए कि यहाँ की लॉन्च पैड है, यहाँ पे टारगेट है, तो बैलिस्टिक मिसाइल यहाँ से जाएंगे यहाँ पे, और उसके बाद under the influence of gravity के इन्फ्लुएंस में या टारगेट पे आ जाएंगे। ठीक है, यानी इसका इनका टारगेट। अगर मान लेते हैं कि मल्टीपल टारगेट का मतलब हुआ कि टारगेट हमारे यहां भी है, यहां भी है, यहां भी है, यहां भी है, यहां भी है। यह मिसाइल यहां आया, यहां तक आया, उसके बाद में यह क्या किया कि यहां से डिफरेंट वेलोसिटी में इसको भी मार गिराया, इसको भी मार गिराया, इसको भी मार गिराया, इसको यहां से इतने भागों में बंट के यह सबको मार गिराया। यही Technology है MIRV। आया बात समझ में? यानी they can या टारगेट करते हैं मल्टी, बहुत सारे टारगेट को टारगेट करते हैं, जो कि हंड्रेड ऑफ किलोमीटर तक भी हो सकता है, और यह सिंगल मिसाइल से करते हैं। क्लियर। अग्नि मिसाइल या जो है न्यूक्लियर वारहेड ले जा सकते हैं, आपको पता है 5000 से ज्यादा इनका रेंज है, लॉन्ग रेंज मिसाइल है, मतलब यह मेनली चाइना के लिए बनाया गया और चाइना, चाइना के चैलेंज में बनाया गया। अभी तक पूरे दुनिया में कुछ ही कंट्री जैसे United State, Russia, China, France और यूनाइटेड किंगडम के पास यह Technology है और इस Technology से सुसज्जित मिसाइल है, इक्विप्ड मिसाइल है।
इस मिसाइल को लैंड से और सी से भी ऑपरेट किया जा सकता है, यानी सी मतलब सबमरीन पर ले जाके वहां से ऑपरेट किया जा सकता है। ऐसा न्यूज आया है कि पाकिस्तान भी डेवलप कर रहा है इस तरह का Technology वाला मिसाइल, इजराइल भी इस तरह का डेवलप कर रहा है Technology वाला मिसाइल, ऐसा न्यूज में है। लेकिन हाँ, ये सारे कंट्री कर चुके हैं यह मिसाइल। इस तरह का यहाँ पे एक वारहेड होता है, उसमें कई वारहेड जो होंगे यहां से सैकड़ों किलोमीटर के दूरी पर करेंगे। थोड़ा सा और यह देखिए, यह नॉर्मल मिसाइल है जो हमारे पास था अग्नि में, अग्नि one two three four P prime था। MIRV क्या किया, यहाँ पे कई टारगेट होंगे जो एक बार में जाके यहां से गिरेगा, उसके बाद यहां से कई टारगेट को विध्वंस करेगा। यानी बताया जा रहा है कि चाइना के पूरा उत्तरी हिस्सा को ये खत्म कर देगा। तो यह है multiple independently targetable re entry vehicle, यानी MIRV। Re entry vehicle ballistic missile को बोलते हैं, याद रखिए। क्यों बोलते हैं समझ गए होंगे, है ना। अब इतने कंट्री के पास सी बेस्ड, जो सी से सबमरीन से जाएगा, यूनाइटेड स्टेट के पास है, यूनाइटेड किंगडम के पास है, फ्रांस के पास है, लैंड बेस्ड चाइना के पास है, सी और लैंड बेस्ड रसिया के पास है, और अभी हमारे पास हमने टेस्ट कर लिया ग्यारह को। चाइना को बताया जा रहा है कि है, ये भी करेंगे तो चाइना के मदद से करेंगे, है ना। इन कंट्री के पास MIRV, तो जो इंडिया है सेलेक्ट क्लब में अब एंट्री पा चुका है। क्लियर। अब इसका सिग्निफिकेंस क्या है, यहां तक तो आप समझ गए होंगे कि सिग्निफिकेंस बहुत है। मेनली हमारे पड़ोसी जो मुल्क है चाइना और पाकिस्तान, लेकिन तीन हमने लिस्ट किया है। पहला क्या है कि अभी भी हमारे पास जो है ना land based ballistic missile force का है ना इम्बैलेंस है, यानी चाइना के कंपेयर में। तो अब चाइना के कंपेयर में हम भी बराबर होगा इस MIRV technology के साथ अग्नि 5 के कारण, है ना। इसके बाद जो दूसरा है, इंडिया अभी भी ये सारे चाइना के साथ है, सी बेस्ड न्यूक्लियर डेटरेंट जो मिसाइल है उसमें अभी भी पीछे था, तो ये भी हो गया, यह सबमरीन सी से भी लॉन्च हो सकते हैं, न्यूक्लियर वारहेड है। और तीसरा, चाइना के पास BMD है, यानी बैलिस्टिक मिसाइल डिफेंस सिस्टम है, तो इसके जवाब में हमारे पास यह M R I, M I R V technology हो गया। तो यह सिग्निफिकेंस है। इसको लीदल क्यों, इतना खतरनाक क्यों माना जाता है, ये तो आप समझ गए होंगे कि ट्रेडिशनल मिसाइल जो है केवल एक ही टारगेट को यूज करता है, एक ही वार हेड यूज करता है, और यह क्या है, मल्टीपल वार हेड यूज करता है, है ना। एक बार में कितने टारगेट को विध्वंस कर देता है। क्लियर। तो इसीलिए, और दूसरी बात किया डिफरेंट स्पीड से और डिफरेंट डायरेक्शन में उसको मार सकता है। जैसे मान लीजिए कि यह टारगेट है, यह टारगेट है, यह टारगेट है, यह टारगेट है, यहां से तो आएगा, यहां से ही बिखर जाएगा, इसको इस स्पीड से मारेगा, इसको इस स्पीड से मारेगा, इसको इस स्पीड से मारेगा, इसको इस, MIRV technology. या सबसे पहले यूएसए ने 1970 में डेवलप किया था, सोवियत यूनियन भी उसके बाद डेवलप किया था। इसके कारण यह बहुत कम कंट्री के पास अभी देखें और इंडिया इसमें इन कर गया। क्लियर? तो ये है मल्टीपल टारगेट री-एंट्री व्हीकल और बैलिस्टिक मिसाइल को री-एंट्री व्हीकल बोलते हैं। इसका भी पीडीएफ हमारे टेलीग्राम चैनल है TiwariGeneralStudy पे मैं डाल दूंगा, वहां से ले लीजिएगा और उसको भी ज्वाइन कर लीजिएगा। और या वीडियो से कुछ अगर सीखे हैं तो प्लीज इसको लाइक जरूर कीजिएगा। So thank you, have a good day and happy learning. Thank you very much.